चलिए आइए दोस्तों, अब हम अपने PGBP चैप्टर में, ठीक है, प्रॉफिट और gain of the business and profession की बात करते हैं। इस चैप्टर में हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन टू स्टार्ट करते हैं। प्रैक्टिकल क्वेश्चन मतलब कि आपके जो टेस्ट ऑफ नॉलेज है, ठीक है, वही question practical question number one हमने डिस्कस कर लिया था। प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर टू डिस्कस करते हैं। Practical question number two, practical question number one का एक छोटा सा पार्ट है। कैसे सर? देखिए अभी हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा कि अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर वन कर लिया है आपने तो टू आपके लिए क्या है सर? टू आपके लिए होमवर्क है और कुछ नहीं, ठीक है। और एक चीज़ आप देख ही रहे होंगे कि सर ये लैंडस्केप मोड में मैंने जो है रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दी है, ठीक है। काफ़ी सारे स्टूडेंट की यहाँ पे मैसेजेस मिल रहे थे कि सर हम कंप्यूटर में ये वीडियोस देखते हैं आपके, तो कंप्यूटर्स में थोड़ी सी दिक्कत आती है जो आप अपने फ़ोन स्क्रीन के हिसाब से आप रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसमें दिक्कत आती है। हालांकि स्टूडेंट जो यहाँ पे फ़ोन से देख रहे हैं, ठीक है, अपने मोबाइल से देख रहे हैं, उनको तो कोई दिक्कत नहीं आती, लेकिन कंप्यूटर से जो देख रहे हैं वो स्टूडेंट का यहाँ पे मैसेज मिला था। तो मैंने कोशिश करी है कि कुछ लैंडस्केप मोड में आपको वीडियोस प्रोवाइड किए जाए। देखते हैं कि ये अगर सक्सेसफुल रहता है तो हम लैंडस्केप मोड में ही आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो जो फ़ोन से देख रहे हैं उन स्टूडेंट को तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, चाहे वो लैंडस्केप मोड हो या फिर पोर्ट्रेट मोड हो, ठीक है, उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, रिकॉर्डिंग किसी भी तरीके से वो देख सकते हैं। बस कंप्यूटर वाले को यहाँ पे लैंडस्केप मोड हो तो ज़्यादा पसंद आता है, तो मैंने कोशिश करी है कि उसी मोड में हम जो है यहाँ पे रिकॉर्डिंग करें, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। मिस्टर अभिमन्यु करके यहाँ पे कोई पर्सन है, ठीक है, is engage in the business of generation and distribution of electric power. अब इंपॉर्टेंट वर्ड आ गया, क्या है सर? Generation and distribution. अब यहाँ पे ये वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों सर ये वर्ड ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? क्योंकि मुझे यहाँ पे कहीं कहीं याद आ रहा है सर कि हम जब डेप्रिसिएशन की बात करते हैं और उसमें भी एडिशनल डेप्रिसिएशन की बात करते हैं तो सर एडिशनल डेप्रिसिएशन केवल दो लोगों को ही मिलता है। पहला एक मैन्युफैक्चरर होता है उनको, और दूसरा एक पावर जनरेशन और डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड जो पर्सन होते हैं उनको ही मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ड लिखा है सर पावर जनरेशन, ठीक है, electric power generation and distribution वाले पर्सन है, तो क्या इनको एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा? आंसर is yes, लेकिन कंडीशन ज़रूर पूरी करिएगा। सर कौन सी कंडीशन? कंडीशन वो वाली जो ऑफिस पर्पज़ के लिए आप यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, या फिर दूसरी आप न्यू परचेज करेंगे, सेकेंड हैंड परचेज नहीं करेंगे। ये कंडीशन मैंने आपको इलस्ट्रेशन पार्ट में करवाई थी, राइट। ये कंडीशन आप फुलफिल करके चलेंगे। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्या कहता है, कहता है इनकम टैक्स पर्पज़ के हिसाब से कुछ नीचे इन्फॉर्मेशन दे रखी है, जिसके हिसाब से आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके दिखा देना है, ठीक है। डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके दे देंगे। कहता है कि एज्यूम करिए, एज्यूम करिए, डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते वक्त एज्यूम करना है आपको कि ये जो पर्सन है, ठीक है, वो 115 B A C one A के हिसाब से, मतलब कि नॉर्मल, हम इसे नॉर्मली कहते हैं, याद करने का तरीका था सिर्फ और सिर्फ। अगर प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर वन देखें तो वहाँ पे दो केसेस पूछ लिए गए थे, एक 115 B S C one A के हिसाब से, और दूसरा आपके पास में 115 बी एस सी के हिसाब से। दोनों क्वेश्चन पूछे थे। प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर सेकंड तो जो है वो प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर वन का छोटा सा पार्ट है, क्योंकि प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर वन में तो दोनों क्वेश्चन पूछे थे। यहाँ पे सिंपली एक ही क्वेश्चन पूछा है कि अगर आप 115 B S C one A के अंदर है तो कैलकुलेशन करिए। और हमें याद करने का तरीका क्या रखा था सर, 115 B S C one A मतलब कि नॉर्मल, मतलब कि जो मिलना है वो मिल जाएगा, जो नहीं मिलना है वो नहीं मिलेगा। लेकिन 115 बी ए सी की सिर्फ बात करें तो वहाँ पे कुछ चीज़ें मिलती है वो भी निकाल दी जाती है, जैसे कि थर्टी फोर ए डी नहीं मिलता, राइट, रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं मिलता, ठीक है। रिसर्च एंड डेवलपमेंट में मैंने आपको शॉर्ट में लिखवाया था वो चीज़, राइट। तो यहाँ पे मैंने आपको जो है ये चीज़ करवाई थी, लेकिन 115 B S C one A कह रहा है तो ऑब्वियसली यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जो जो चीज़ें मिलनी है वो मिल ही जाएगी आपको, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर टू तो आपके लिए होमवर्क है, अगर वन कर लिया है तो टू तो आपके लिए होमवर्क ही रहता है, राइट। आइए क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं फटाफट से। कहता है कि डब्ल्यू डी वी है thirty first March two thousand twenty three, पंद्रह परसेंट के हिसाब से ब्लॉक है, अब उसने खुद ही दे रखा है, अगर नहीं भी देता तो हम मशीनरी मान के पंद्रह परसेंट जनरल जो लगता है वही लगाते हैं। कहता है पचास लाख रुपए है, ठीक है, फिफ्टी लाख रुपीज़ है। इसके बाद कहता है डेप्रिसिएशन ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री, अच्छा अलग से अगर डेप्रिसिएशन दिया है इसका मतलब क्या है सर, ये पचास लाख में अभी भी डेप्रिसिएशन कटा हुआ नहीं है, और अगर ऐसा है तो क्या करेंगे सर, पचास में से सबसे पहले seven point five lakh rupees depreciation minus करेंगे तो फर्स्ट अप्रैल 2023 के बैलेंस मिलेगी, जैसे कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर वन में भी सेम चीज़ करवाई थी, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे ये बताइए कि जो ओपनिंग डब्ल्यू डी वी है, ठीक है, ओपनिंग डब्ल्यू डी वी है उसकी वैल्यू कितनी है, तो सर पचास लाख नहीं है, पचास में से मुझे क्या करना पड़ेगा, पचास में से सेवन पॉइंट फाइव को माइनस करना पड़ेगा, तो सेवन पॉइंट फाइव लाख रुपीज़ को माइनस करना पड़ेगा। ये इन लाख रुपीज़ है, ये भूलेंगे नहीं आप, ठीक है, ये इन लाख रुपीज़ है, ये भूलेंगे नहीं, ठीक है। फिफ्टी में से सेवन पॉइंट फाइव माइनस किया, फिफ्टी माइनस सेवन पॉइंट फाइव, तो ये आपका आंसर आएगा forty two point forty two point five lakh rupees, ठीक है। ये forty two point five lakh rupees आया। अब इस पे डेप्रिसिएशन आपको मिलेगा। अब हालांकि ये क्या है सर, ये आपका क्या है सर, ओपनिंग बैलेंस है, और ओपनिंग पे सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल मिलता है, एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलता, ये मैंने आपको बताया था। तो इस पे बताइए जल्दी से डेप्रिसिएशन कितना मिलेगा, इस पे डेप्रिसिएशन हमें क्लेम करना है, तो depreciation forty two point five into fifteen percent कर दीजिए, तो ये आपका आंसर आएगा six point three seven five, three seven five, ठीक है, ये लाख रुपीज़ आ गया, six point three seven five lakh rupees. इसी तरीके से आगे बढ़ते जाएंगे, बताइए डेप्रिसिएशन ये हो गया फर्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट हो गया। थर्ड पॉइंट कहता है न्यू मशीनरी परचेज करा है, वो न्यू मशीनरी परचेज करा है कहाँ पे इंस्टॉल किया है, इससे रिलेटेड एडिशनल इन्फॉर्मेशन में कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। अब कुछ भी नहीं देता तो हम मान के चलते हैं कि सर आपने कंडीशन को फुलफिल करते हुए सारी चीज़ें करिए, मतलब कि एडिशनल डेप्रिसिएशन भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पे एक न्यू मशीन परचेज करा है तो हेडिंग दे देते हैं न्यू मशीन। ये शॉर्ट में कैलकुलेशन करवा देता हूँ मैं आपको। न्यू मशीन कहता है कि न्यू मशीन आपने बारह दस को, बारह दस मतलब कि एक सौ अस्सी दिन से कम, हमारी ट्रिक याद करिए, मैंने आपको इलस्ट्रेशन पार्ट में करवाया था सर कि यहाँ पे डेज कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं होती, बड़ा ही सिंपल होता है, एक डेट याद रखिए बस काम ख़त्म, जो कि मैंने आपको इलस्ट्रेशन पार्ट में अच्छे से समझा दिया था। अब ये डेट देख लीजिए बारह दस तेईस है, इसका मतलब क्या सर एक सौ अस्सी दिन से कम है, दस लाख की असेट है, ठीक है, टेन लाख। एडिशनल डेप्रिसिएशन भी मिलना है लेकिन हाफ हाफ मिलेगा, ठीक है, नॉर्मल और एडिशनल दोनों ही मिलेगा लेकिन हाफ तरीके से मिलेगा। क्यों? क्योंकि 180 दिन से कम पुट टू यूज़ है, ठीक है। तो जल्दी से कैलकुलेट करिए कितना आ रहा है, दस लाख का यहाँ पे एक पंद्रह परसेंट मतलब कि सेवन पॉइंट फाइव परसेंट के हिसाब से मिलेगा हाफ रेट, और एडिशनल भी मिलेगा लेकिन हाफ रेट दस परसेंट, बीस का आधा दस परसेंट, ठीक है। बताइए जल्दी से कैलकुलेशन में कितना आंसर आ रहा है। तो ten into seven point five percent, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, लाख रुपीज़ है, मतलब कि ये पॉइंट सेवन फाइव मतलब कि ये लाख है, ठीक है, पॉइंट सेवन फाइव लाख मतलब कि आप कह सकते हैं सेवेंटी फाइव थाउजेंड, राइट। ये चीज़, ये चीज़ तो आपको पता ही चलती है, सिक्स सेवन का कॉन्सेप्ट होता है ये चीज़ कि point seven five lakh rupees, इसका मतलब क्या होता है सेवेंटी फाइव थाउजेंड, राइट। तो आप अमाउंट में भी लिख सकते हैं और इस तरीके से लाख में लिख सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे सर लाख लिखना ज़रूरी है, ठीक है, ये चीज़ आप भूलेंगे नहीं, लाख रुपीज़ लिखना ज़रूरी है, तो फिर आपका ये माना जाएगा, वरना फिर ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव क्या है सर, लाख रुपीज़ है, ये लिखना पड़ेगा। अच्छा, इसके बाद टेन परसेंट मतलब कि वन लाख रुपीज़, यहाँ पे वन लाख रुपीज़, चलिए ये ख़त्म, तो ये पॉइंट भी आपका ओवर। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट कहता है मशीनरी इंपोर्ट करी है आपके पास में फ्रॉम कोलंबो से, कोलंबो से यहाँ पे इंपोर्ट करी है, मतलब कि आउटसाइड इंडिया है, आउटसाइड इंडिया है कोलंबो, ठीक है। कहता है बारह चार तेईस को, मतलब कि एक सौ अस्सी दिन से ऑब्वियसली ज़्यादा है, राइट, एक सौ अस्सी दिन से ज़्यादा है, इसका मतलब पूरा पूरा डेप्रिसिएशन मिलेगा। बस यहाँ पे देखना ये है कि एडिशनल मिलेगा या फिर नहीं, नॉर्मल तो मिलना ही मिलना है, पूरे का पूरा पंद्रह परसेंट मिल जाएगा, मशीनरी है तो मशीनरी पे पंद्रह परसेंट मिलता है वो मिल जाएगा। कहता है कि this machine has been used, this machine has been used in Colombo, Colombo में यूज़ कर रखा है तो तो दिक्कत हो गई। अब यहाँ पे ऑलरेडी यूज़ है, हमने क्या कहा था सर सेकेंड हैंड मशीनरी होगा तो एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पे इसने क्या कहा सर एडिशनल डेप्रिसिएशन इसको मिलना चाहिए या फिर नहीं, बताइए। क्या नाइन लाख रुपीज़ का जो न्यू मशीन आपने परचेज़ करा, ठीक है, मशीन परचेज़ करा कितने का सर, नाइन लाख रुपीज़ का, इस पे नॉर्मल डेप्रिसिएशन तो चलिए ले जाइए पंद्रह परसेंट, एक सौ अस्सी दिन से ज़्यादा है पंद्रह परसेंट मिल जाएगा, नाइन इंटू पंद्रह परसेंट करिए तो one point three five lakh rupees.
ठीक है, थ्री फाइव लाख रुपीज़, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ पे आती है सर? दिक्कत ये आती है कि क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा क्या, क्योंकि यहाँ पे आउटसाइड इंडिया और यहाँ पे कहता है कि यूज़ कर रखा है। एज पर प्रोविजन ये कहता था कि सर आप सेकेंड हैंड मशीनरी आप जो है यहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, और अगर सेकेंड हैंड मशीनरी आपने इंस्टॉल कर दी तो उस पर एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा, ऐसा प्रोविजन था। ठीक है, तो बताइए इस पर क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलना चाहिए? The answer is no, additional depreciation यहाँ पे नहीं मिलेगा। सर क्यों नहीं मिलेगा? Because of second hand use, चाहे वो इनसाइड इंडिया हो या फिर विद इन, मतलब कि विद इन इंडिया हो या फिर आउटसाइड इंडिया हो, एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा अगर आपने वो सेकेंड हैंड मशीनरी परचेज किया है, इंस्टॉल किया है। ठीक है, तो यहाँ पे इन शॉर्ट मैं कहूँ सर एडिशनल डेप्रिसिएशन कुछ नहीं मिलना है, जो नॉर्मल डेप्रिसिएशन आपका बनता है वो ले जाइए, और नॉर्मल में भी ध्यान रखिए सर एडिशनल नॉर्मल डेप्रिसिएशन पूरा मिलेगा अगर 180 दिन से ज़्यादा आपका पुट टू यूज़ है तो, और यहाँ पे 180 दिन से ज़्यादा था तो पूरे के पूरे 9 लाख रुपए पे 15% मिल गया। ठीक है, तो ये चीज़ आपके पास में पॉइंट क्लियर है, ये पॉइंट क्लियर है। और इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट, लास्ट पॉइंट कहता है कि न्यू कंप्यूटर, कंप्यूटर है इसका मतलब तो इस पर फोर्टी परसेंट मिलता है, डेप्रिसिएशन कितना होता है फोर्टी परसेंट। ठीक है, कहता है न्यू कंप्यूटर हमने इंस्टॉल कर दिया है जनरेशन विनिंग, ठीक है, generation wing unit on the fifteenth July आपके पास में टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, पंद्रह सात तीस को, ठीक है, कहता है दो लाख रुपए का। ठीक है, तो यहाँ पे लिखते हैं दो लाख रुपए का एक न्यू कंप्यूटर परचेज किया है। डेप्रिसिएशन का रेट होता है कंप्यूटर पे फोर्टी परसेंट। ठीक है, न्यू कंप्यूटर आपने परचेज किया है कितने का, दो लाख रुपए का। तो अब दो लाख रुपए पे नॉर्मल डेप्रिसिएशन तो मिलना ही मिलना है, उसमें तो हमें कुछ देखना नहीं है। नॉर्मल कितना मिलता है फोर्टी परसेंट, लेकिन कहता है कि भाई पंद्रह सात को, पंद्रह सात मतलब कि ओबियसली एक सौ अस्सी दिन से ज़्यादा है तो पूरा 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 फोर्टी परसेंट मिल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो फोर्टी परसेंट करिए, टू इंटू फोर्टी परसेंटेज मतलब कि point eight, point eight lakh rupees. ठीक है, चलिए इसके बाद क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा ये बताएंगे आप, क्या एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा? तो एडिशनल डेप्रिसिएशन के लिए सिंपली आपको यहाँ पे देखना पड़ता है कि इंस्टॉल कहाँ पे करा है। इंस्टॉल कहता है कि जनरेशन विंग में, जनरेशन विंग मतलब कि जो आप फैक्ट्री वगैरह होता है, मैन्युफैक्चरिंग की जगह होती है जहाँ पे ये पावर जनरेशन होता है, ठीक है, तो वहीं पे आपने जो है इसको इंस्टॉल किया है। इसका मतलब तो सर ये आपने एज़ पर रूल ही काम किया है, मतलब कि ऑफिस पर्पज़ के लिए नहीं किया ना, जहाँ पे जनरेशन हो रहा है हमारा फैक्ट्री है जैसे भी आप कह सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग जगह है, वहीं पे हमने इंस्टॉल किया। इसका मतलब इस पे तो एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा क्योंकि एज़ पर रूल ही आपने काम किया है। जी सर बिल्कुल, तो दो लाख पे आपको ट्वेंटी परसेंट मिल जाएगा पूरे का पूरा, ट्वेंटी परसेंट ले जाइए, ठीक है, तो दो इंटू ट्वेंटी परसेंट point four lakh rupees, ठीक है। अब जल्दी से इसका टोटल लगा देंगे, कंप्यूटर का अलग टोटल लगाएंगे और मशीनरी का अलग, ठीक है। तो यहाँ पे जल्दी से बताइए, टोटल लगाइए कैलकुलेटर में six point three seven five plus, इसके बाद ये है आपका न्यू मशीन परचेज किया जिसमें नॉर्मल पॉइंट सेवन फाइव था, एडिशनल एक था, ठीक है। इसके बाद न्यू मशीनरी परचेज किया जिसमें नॉर्मल डेप्रिसिएशन ही मिलता था one point three five is equal to, तो ये आपका मशीनरी का आ जाता है, मशीनरी का, ठीक है। मशीनरी और कंप्यूटर का अलग अलग लिखेंगे, बिल्कुल एक टेबल बना के। ये तो मैं आपको शॉर्ट में कैलकुलेशन दिखा रहा हूँ इसलिए, बाकी हम पूरे का पूरा टेबल बना के करेंगे जैसे कि इलस्ट्रेशन पार्ट में मैंने आपको करवाया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आ जाता है nine point four seven five, ठीक है। ये टोटल डेप्रिसिएशन मशीनरी पे आपको मिलना है, एडिशनल और नॉर्मल मिला के, ठीक है। और कंप्यूटर की बात करें point eight plus point four plus point four, और कोई कंप्यूटर है नहीं तो सीधी सी बात है कंप्यूटर में आपको वन पॉइंट टू लाख रुपीज़ का टोटल डेप्रिसिएशन मिलना है, राइट। तो अल्टीमेटली कंप्यूटर भी प्लांट एंड मशीनरी का ही पार्ट होता है, लेकिन हम दोनों को पहले अलग-अलग कैलकुलेशन करके दिखाएंगे और फिर लास्ट में हम टोटल दिखा देंगे कि प्लांट एंड मशीनरी पे एग्जैक्ट आपको टोटल कितना यहाँ पे जो है डेप्रिसिएशन मिलना है, राइट। ये हम बता देंगे, इससे रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं है। आप जल्दी से इसका टोटल लगा के बता दीजिए कितना आ रहा है, टेन और टेन, ये आपका आई थिंक यहाँ पे आ रहा हो, एक बार चेक कर लीजिएगा, टेन पॉइंट सिक्स सेवन फाइव आना चाहिए, ठीक है। ये आपका लाख रुपीज़ आपका आंसर आना चाहिए टोटल। तो दोनों तरीके से दिखाएंगे सॉल्यूशन, आपका आईसीएम मॉड्यूल में जो सॉल्यूशन हो वो ठीक है, लेकिन हम कैसे दिखाएंगे सर, पहले आप प्लांट एंड मशीनरी जो न्यू मशीनरी वगैरह है उसका अलग कैलकुलेशन दिखाइए, उसका टोटल दिखाइए, जैसे कि यहाँ पे nine point four seven five आया। इसके बाद कंप्यूटर का अलग से दिखाइए और फिर दोनों का जोड़ के फिर लास्ट में लिखिए टोटल प्लांट एंड मशीनरी का डेप्रिसिएशन कितना बनता है, ten point six seven five, ठीक है। आप इसे अमाउंट में भी लिख सकते हैं, राइट, कि आप लिख सकते हैं यहाँ पे ten point six seven five मतलब कि इंटू वन लाख करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा कि ये कितना आ रहा है सर। यहाँ पे आपके पास में आंसर आएगा ten lakh sixty seven thousand five hundred something कुछ आएगा आपके पास में। तो आप अमाउंट में भी लिख सकते हैं और पॉइंट में भी लिख सकते हैं। पॉइंट में लिखेंगे तो ध्यान रखिएगा ऊपर यहाँ पे लैक्स रुपीज़ यहाँ पे लिखना भूलना नहीं, लैख रुपीज़ भी लिखना, राइट, रुपीज़ का साइन भी होना चाहिए जो कि यहाँ पे मैंने नहीं लिखा, आप लिख देंगे। तो ये आपका पूरे का पूरा सॉल्यूशन था प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर टू या फिर test your knowledge question number two आपका कंप्लीट होता है। एक बार हम इसे सॉल्यूशन से भी चेक कर लें, ठीक है, एक मिनट ज़रा, हाँ देख लीजिए ये सॉल्यूशन आपके पास में है। कितना आंसर आ रहा था, ten point six seven five, यहाँ पे इन लोगों ने अमाउंट में लिखा है ten point six seven five, आपके देखिए आंसर आ जाता है, ठीक है। तो ये आपके पास में इन लोगों ने क्या कंप्यूटर का अलग दिखाया था, नहीं, कंप्यूटर का अलग से इन लोगों ने नहीं दिखाया, प्लांट एंड मशीनरी के साथ ही जोड़ दिया है। लेकिन हम यहाँ पे क्या करेंगे सर, कंप्यूटर और प्लांट एंड मशीनरी का अलग एक कॉलम बना के दिखाएंगे और फिर लास्ट में प्लांट एंड मशीनरी पे टोटल डेप्रिसिएशन कितना मिलेगा उस तरीके से दिखाएंगे। हालांकि कंप्यूटर जो है वो प्लांट एंड मशीनरी का ही पार्ट है, लेकिन कैलकुलेशन अलग से दिखाइए तो बेहतर आपका आ, क्या कहते हैं आपके प्रेजेंटेशन बना रहेगा, ठीक है। बाकी ऐसे भी करते हैं तो कोई गलत नहीं है, क्योंकि आईसीएआई मॉड्यूल ने खुद इस तरीके से सॉल्यूशन दिया है, तो आप कैसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे।